दोस्तों जय हिंद। कोरोना वायरस तेजी के साथ भारत में अपने पांव पसार रहा है और सेकंड जो म्यूटेंट आया है, दूसरी जो लहर आई है, उसके लिए सबसे बड़ा जिम्मेदार कौन कौन है इसके लिए जिम्मेदार? क्योंकि भारत के पास एक साल का वक्त था। जिस तरह से 2020 की शुरुआत में कोरोना वायरस के मामले बढ़ते गए, भारत ने प्रोटोकॉल प्रोटोकॉल को फॉलो कराने के लिए कोविड लॉकडाउन लगा दिया, लेकिन लॉकडाउन के बाद धीरे धीरे लॉकडाउन को खत्म किया जाने लगा और फिर उसके बाद शुरू हुआ चुनावी रैलियों का दौर। और चुनावी रैलियों का दौर जब शुरू हुआ तो देखा गया कि किस तरह से खुद हमारे प्रधानमंत्री ही भीड़ को देख करके बड़े खुश हुआ करते थे। पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के मद्देनजर जिस तरह से रैलियां की जाने लगी भारतीय जनता पार्टी के जरिए और भी राजनीतिक दलों के जरिए, सिर्फ भारतीय जनता पार्टी ही जिम्मेदार नहीं थी, लेकिन जिस तरह से कोलकाता में, बंगाल में देखा गया कि बंगाल इलेक्शन में चुनाव आयोग ने अपनी जिम्मेदारियों को बिल्कुल खो दिया और खुद उसके ऊपर इल्जाम लगने लगे कि ये तो बीजेपी की बी पार्टी नजर आ रही है, यानी चुनाव आयोग पर इल्जाम लगने लगा कि वो बीजेपी के इशारे पर खुल करके काम कर रही है। लेकिन इस बार सबसे ज्यादा Election Commission को अगर किसी ने टारगेट किया है तो वो Madras High Court ने किया है। Madras High Court ने यहां तक कह दिया है कि सेकंड म्यूटेंट यानी सेकंड दूसरी जो लहर आई है कोरोना वायरस की, इसके लिए चुनाव आयोग जिम्मेदार है, क्योंकि चुनाव आयोग जो है रैलियों पर रैलियां कराता गया और कोविड का जो प्रोटोकॉल होना चाहिए, कोरोना वायरस को रोकने के लिए जो देह दूरी होनी चाहिए, मास्क होना चाहिए, इस तरह का कोई भी गाइडलाइन Election Commission अपनी रैलियों में फॉलो कराने में नाकाम रहा। इसको लेकर Madras High Court ने बड़ी ही तल्ख टिप्पणी की है और क्या किया है आप इसे देख सकते हैं, आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। दैनिक भास्कर की स्टोरी है और दैनिक भास्कर ने लिखा है कि कोरोना के बिगड़ते हालात के बीच Madras High Court ने सोमवार को चुनाव आयोग को कड़ी फटकार लगाई। चीफ जस्टिस ने यहां तक कह दिया कि कोरोना वायरस की दूसरी लहर के लिए चुनाव आयोग जिम्मेदार है। उन्होंने आयोग को चेतावनी दी कि 2 मई को Counting के दिन के लिए कोविड प्रोटोकॉल बनाया जाए और उसका पालन। ऐसा नहीं हुआ तो हम Counting शेड्यूल को रोकने पर मजबूर हो जाएंगे। दरअसल Madras High Court तमिलनाडु की कुरूर विधानसभा सीट पर होने वाले Counting को लेकर के दायर पिटीशन पर सुनवाई कर रहा था। पिटीशन में मांग की गई थी कि इस विधानसभा सीट पर 77 उम्मीदवार मैदान में हैं, इसलिए 2 मई को Counting के दिन यहां कोविड प्रोटोकॉल का पालन होना चाहिए। Madras High Court ने अपनी टिप्पणी में यहां तक यह भी कहा है कि आप आखिर कहां थे जब चुनावी रैलियां हो रही थी, जब चुनावी रैलियां हो रही थी, इलेक्शन के कैंपेन हो रहे थे, रैलियां हो रही थी, तब क्या चुनाव आयोग किसी दूसरे ग्रह पर था? ये एक बड़ा सवाल है, क्योंकि चुनाव आयोग ने अपनी आंखें बिल्कुल भी मूंद ली। जिस तरह से बंगाल में खुद वहां की सत्तारूढ़ पार्टी तृणमूल और बाकी लोग ये कहने लगे कि भाई Election Commission जितने भी चरणों के चुनाव बचे हैं उनको एक ही बार में करा दे, उससे कोरोना को रोकने में कुछ आसानी होगी। लेकिन चुनाव आयोग नहीं माना और नहीं मानने का मतलब ये हुआ कि इस तरह से मामले बढ़ते गए कि आप देख सकते हैं जब हद हो गई, तमाम चुनावी रैलियां हो गई, तब जाकर के हमारे प्रधानमंत्री और उनके आला कमान के लोग भी धीरे-धीरे शांत होना शुरू हो गए और कोरोना को लेकर के चिंता करने लगे, तमाम तरह की बैठकें करने लगे। लेकिन तब तक देर हो चुकी है। कोरोना के दौर में लोगों के पास अस्पताल में बेड नहीं है, ऑक्सीजन नहीं है, रेमडेसिविर दवाई नहीं है, बहुत तरह के ऐसे संसाधन नहीं हैं जिसके वजह से वो अपने मरीजों को ले जाके अस्पताल में भर्ती करा पाए। इसके लिए आखिर कौन जिम्मेदार होगा? ऑक्सीजन के लिए रोजाना मारामारी हो रही है, लेकिन उत्तर प्रदेश की जो सरकार है वो कह रही है कि भाई हमारे यहाँ ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं है। बड़ा ही मजाक है ये। और जिस तरह से Election Commission ने सवाल उठाया है कि क्या आप दूसरे ग्रह पर थे, इस चीज को भी जरा गौर करिए। सुनवाई के दौरान चीफ जस्टिस संजीव बनर्जी नाराज हो गए। उन्होंने चुनाव आयोग से पूछा कि जब चुनावी रैलियां हो रही थीं तब आप दूसरे ग्रह पर गए थे क्या? तो इस तरह से चुनाव आयोग के ऊपर जो है Madras High Court के चीफ जस्टिस ने कोर्ट ने काफी तल्ख टिप्पणी की। इसके साथ ही उन्होंने कई शर्तें भी रखी हैं और कोविड गाइडलाइन को फॉलो कराने के लिए तमाम तरह का कोर्ट जो है वो कोशिश कर रहा है। कोर्ट ने कई टिप्पणी की है, उसमें कहा है कि आप इसे सुनिश्चित कीजिए कि Counting के दिन कोविड प्रोटोकॉल पर अमल होगा। किसी भी कीमत पर राजनीतिक या गैर राजनीतिक वजह से Counting का दिन कोरोना के मामलों को बढ़ाने के लिए जिम्मेदार नहीं होना चाहिए। या तो Counting तरीके से हो या फिर उसे टाला जाएगा। लोगों की सेहत सबसे अहम है। ये बात परेशान करती है कि प्रशासन को इस बात की याद दिलानी पड़ती है। जब नागरिक जिंदा रहेंगे तभी वह उन अधिकारों का इस्तेमाल कर पाएंगे जो उन्हें इस लोकतांत्रिक गणराज्य में मिले हैं। आज के हालात जिंदा रहने और लोगों को बचाए रखने के लिए हैं, दूसरी सारी चीजें इसके बाद आती हैं। तो इस तरह से Madras High Court ने काफी तल्ख टिप्पणी की। ये जो दो कमेंट Madras High Court ने जो कहे हैं कि इलेक्शन जब हो रहा था तब क्या आप दूसरे ग्रह पर गए थे, और दूसरी चीज जो कही कि ये कोरोना की जो दूसरी लहर है इसके लिए चुनाव आयोग ही जिम्मेदार होगा, ये अपने आप में चुनाव आयोग के लिए काफी शर्मिंदगी का सबब बनता है। चुनाव आयोग अगर गंभीरता से इन चीजों को लिया होता, चूंकि एक संवैधानिक संस्था है, उस पर किसी राजनीतिक दल, किसी शासन प्रशासन का जोर नहीं चलता, लेकिन चुनाव आयोग अपने आप को शायद बहुत दबाव महसूस कर रहा है, खुद उसके हाथ पैर काम नहीं कर रहे हैं, शायद इसी वजह से अब कोर्ट को भी इस तरह की तल्ख टिप्पणियां करनी पड़ रही हैं। फिलहाल आप इस वीडियो के बारे में क्या कहते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। बेबाक, निष्पक्ष और स्वतंत्र पत्रकारिता को सपोर्ट करने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल Times Mail को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। और हाँ, सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन का घंटी वाला बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। इससे हमारे चैनल पर आने वाले लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको फौरन मिल जाएगी। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में एक नई खबर के साथ। जय हिंद।